स्वागत है दोस्तों आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल में। और आज मैं लेकर आया हूं Class 10 के विद्यार्थी के लिए सामाजिक विज्ञान यानी कि Social Science से Mcq क्वेश्चन जो आपके 2023 बोर्ड परीक्षा को सबसे ज़्यादा आसान और बेहतर बनाने वाला है, क्योंकि आपके 2023 बोर्ड परीक्षा में Mcq प्रश्न के साथ साथ सब्जेक्टिव प्रश्न भी पूछा जाएगा, जिसमें आपको Mcq प्रश्न के लिए अलग पेपर दिया जाएगा और सब्जेक्टिव प्रश्न के लिए आपको अलग पेपर दिया जाएगा। तो आज की इस वीडियो में हम लोग Mcq प्रश्न देखने वाले हैं, जो आपका प्रश्नों की संख्या है टोटल यहाँ पर 40 रहने वाला है। ठीक है, तो वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखिएगा और किस किस विद्यार्थी को सब्जेक्टिव प्रश्न का वीडियो चाहिए कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। और आज की इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखिएगा, क्योंकि आपके 2023 बोर्ड परीक्षा में यहाँ से अधिक से अधिक प्रश्न एग्जाम में देखने को मिलने वाला है। तो चलिए हम लोग वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और अगर चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन को प्रेस कर नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिएगा और अपने सभी दोस्तों के साथ इस वीडियो को जरूर शेयर कीजिएगा। ठीक है, और इसी प्रकार का प्रश्न आपको एग्जाम में देखने को मिलने वाला है। ठीक है, यहाँ पर देख लीजिए Mcq प्रश्न को सॉल्व करने के लिए आपको 1 घंटा 30 मिनट का समय दिया जाएगा। ठीक है, और पूर्णांक की बात करें तो 40 नंबर का यहाँ पर Mcq प्रश्न आपको पूछा जाएगा। चलिए हम लोग आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो को अंत तक देखिए, हर एक प्रश्न आपको बोर्ड एग्जाम को बेहतर और सबसे आसान बनाने वाला है। चलिए दोस्तों हम लोग वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो का हर एक प्रश्न आपके 2023 में होने वाले बोर्ड परीक्षा को सबसे ज्यादा बेहतर और आसान बनाएगा, इसलिए हर एक प्रश्न को अच्छी तरह से देखिए और कॉपी पे नोट करिए। ठीक है, पहला प्रश्न है कि स्वतंत्रता, समानता एवं बंधुत्व का नारा किस क्रांति की देन है। ठीक है, स्वतंत्रता, समानता एवं बंधुत्व का नारा ये फ्रांसीसी क्रांति का देन है, यानी कि खा ऑप्शन आपका राइट आंसर हो जाए। ठीक है, हर एक प्रश्न को अच्छी तरह से देखिएगा। दो नंबर का प्रश्न है कि बिस्मार्क जर्मनी का प्रथम चांसलर कब बना। ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, हर एक बार एग्जाम में पूछा जाता है और इस बार भी पूछा जाए। ठीक है, वीवीआई प्रश्न को नोट कर लीजिएगा। बिस्मार्क जर्मनी का चांसलर जो है ये कब बना, तो यहाँ पर 1871। ठीक है, प्रथम का बात नहीं भी होगा तो यहाँ पर 1871 को आपको सही करना है। ठीक है, तीन नंबर का प्रश्न यहाँ पर देख लीजिए कि क्या पूछा है कि मनुष्य स्वतंत्र पैदा हुआ है, ठीक है, किंतु वह सर्वत्र बंधनों में जकड़ा हुआ है, यह कथन किस दार्शनिक का है। ठीक है, तो यह कथन जो है यह रूसो का था। ठीक है, यानी कि ग ऑप्शन आपका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, और अभी तक अपने दोस्तों के साथ शेयर नहीं किया, दोस्तों के साथ इस वीडियो को जरूर शेयर कीजिएगा। और नेक्स्ट प्रश्न यहाँ पर चार नंबर का है कि किसके कल्पना आदर्श यूटोपिया में एक आदर्श समाज की कल्पना की गई है। ठीक है, तो इसका ऑप्शन आपका सही हो जाएगा घा, फ्रेडरिक सरयू। फ्रेडरिक सरयू ने एक चित्र बनाया था जो कि अपने कल्पना से बनाया था। ठीक है, यहाँ पर पांच नंबर का प्रश्न है कि यंग इटली स्थापना किसने की। ठीक है, यंग इटली की स्थापना किसने की, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों, इसको भी नोट कर लीजिए, वीवीआई इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, क्योंकि हर एक बार ये भी बोर्ड एग्जाम में पूछा जाता है, इसलिए आपको भी इसको जो है कॉपी पे नोट करना है। और इसको ही नहीं बल्कि आपको टोटल यहाँ पर 40 Mcq क्वेश्चन कराया गया, 40 को नोट करना है अपने कॉपी पे। ठीक है, तो प्रश्न है कि यंग इटली की स्थापना किसने की, तो ये किया था जोसेपे मैत्सिनी ने। ठीक है, यानी कि ऑप्शन आपका राइट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़िए, छह नंबर का जो प्रश्न है कि असहयोग आंदोलन की समाप्ति किस घटना से हुई है। ठीक है, असहयोग आंदोलन की समाप्ति ये चौरी चौरा हिंसात्मक घटना से हुई है। ठीक है दोस्तों, ऑप्शन आपका राइट आंसर हो जाएगा।
सात नंबर का प्रश्न है, भारत छोड़ो आंदोलन की शुरुआत कब हुई? ठीक है, भारत छोड़ो आंदोलन की शुरुआत ये 1942 ईस्वी में हुई, ठीक है। और अगर कोई भी सब्जेक्ट में आपको दिक्कत है कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। अगर आपको यहाँ पर एमसीक्यू का प्रश्न चाहिए या सब्जेक्टिव का, कोई भी सब्जेक्ट का कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए, ठीक है। आपको यहाँ पर सभी का प्रोवाइड कराया जाएगा, ठीक है। आठ नंबर का प्रश्न है कि गदर पार्टी का स्थापना किसने की? ठीक है, गदर पार्टी का स्थापना जो है यहाँ लाला हरदयाल ने किया था, ठीक है। खा ऑप्शन आपका राइट, राइट आंसर हो जाएगा। नौ नंबर का प्रश्न है कि स्वदेशी आंदोलन की प्रेरणा से भारत माता की छवि को किसने चित्रित किया? ठीक है, स्वदेशी आंदोलन की प्रेरणा भारत माता की छवि को किसने चित्रित किया? तो ये कि, कौन क्या था? तो अविंद्रनाथ टैगोर, जो कि एक बंगाली था, ठीक है दोस्तों। ऑप्शन आपका राइट आंसर हो जाएगा। दस नंबर का प्रश्न है खुदाई खिदमतगार, ठीक है, खुदाई खिदमतगार की स्थापना किसने की? तो ये दोस्तों किया था अब्दुल गफ्फार खान, ठीक है, अब्दुल गफ्फार खान ने किया था। दोस्तों हर एक प्रश्न को अच्छे तरह से देखिए, दोस्तों के साथ भी इस वीडियो को जरूर शेयर कीजिए, ठीक है। ग्यारह नंबर का प्रश्न है कि इनमें कौन सा नवीकरणीय संसाधन नहीं है? नवीकरणीय किसको कहते हैं? जो आपका पुनः उपयोग आ सकता है, ठीक है। और यहाँ पर आपको यहाँ पर जल संसाधन पुनः उपयोग में आता है, पवन भी आता है, ठीक है, और सौर ऊर्जा भी आता है। लेकिन दोस्तों कोयला जो है ये अनवीकरणीय संसाधन, ठीक है, ये एक बार यूज करने पर दोबारा इसको हम लोग यूज नहीं कर सकते हैं, ठीक है। बारह नंबर का प्रश्न है कि कितने किलोमीटर के बाद, ठीक है, किसी देश का महासागरीय संसाधन पर अधिकार नहीं है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों, और इसका आंसर हो जाएगा गा 200 किलोमीटर के बाद, ठीक है। तेरह नंबर का प्रश्न है कि भारत के कुल क्षेत्रफल में कितने प्रतिशत क्षेत्र पर पठारी भाग है? पठारी भाग कितना है? तो सत्ताईस प्रतिशत, ठीक है। खा ऑप्शन आपका राइट आंसर हो जाएगा। चौदह नंबर का प्रश्न है, मृदा अपरदन का कौन सा कारण नहीं है? ठीक है, मृदा अपरदन का कौन सा कारण नहीं है? अपरदन किसको बोलते हैं? मिट्टी का कटना, जल से मिट्टी बहाता है, ठीक है, यानी करता है, वायु से भी कटेगा, वन से भी कटेगा, लेकिन हिम, हिम से यहाँ पर कोई मतलब नहीं है, यह सिर्फ बर्फ से मतलब रखता है, ठीक है। आगे बढ़िए, पंद्रह नंबर का जो प्रश्न है यहाँ पर देख लीजिए, भारत में उपलब्ध, ठीक है, स्तनधारियों में से कितने प्रतिशत को लुप्त होने का खतरा है? और ये दोस्तों आप सभी पे ये क्वेश्चन को मैं छोड़ रहा हूँ, क्योंकि मैं भी देखना चाहता हूँ कि आप सभी जो है 2023 बोर्ड परीक्षा के लिए किस प्रकार से तैयारी कर रहे हैं। तो ये उत्तर आपको कमेंट में इसका जरूर बताना, ठीक है। पंद्रह नंबर का आपका जो प्रश्न का उत्तर कमेंट सेक्शन में इसको जरूर बताना, ठीक है। देखते हैं कौन कौन विद्यार्थी इसका राइट आंसर बता सकते हैं। सोलह नंबर का प्रश्न है कि सदाबहार वृक्ष चीर एक औषधीय वनस्पति है, ठीक है, यह किस राज्य में पाया जाता है? तो ये दोस्तों हिमाचल प्रदेश में पाया जाता है, ठीक है। घा ऑप्शन आपका राइट आंसर हो जाएगा। और सत्रह नंबर का जो प्रश्न है दोस्तों यहाँ पर इस प्रकार से पूछा गया कि पेड़ एक विशेष असीमित दयालु और उदारपूर्ण जीवनधारी है जो अपने सतत पोषण के लिए कोई मांग नहीं करता, ठीक है, और ये दानशीलता पूर्वक अपने जीवन की क्रियाओं को भेंट करता है, यह सभी की रक्षा करता है और स्वयं पर कुल्हाड़ी चलाने वाले विनाश को भी छाया प्रदान करता है। यह कथन किसका था? और आपको पता है कि पेड़ को जो है बहुत आदमी काटते हैं और उसी के छां में भी सोते हैं। तो ये कथन जो है दोस्तों ये गौतम बुद्ध का था, ठीक है। घा ऑप्शन आपका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है।
खा ऑप्शन। नेक्स्ट प्रश्न यहाँ पर 18 नंबर की विश्व में कुल आयतन का लगभग कितना प्रतिशत भाग महासागरों में पाया जाता है? तो टोटल दोस्तों यहाँ पर इकहत्तर प्रतिशत पाया जाता है, ठीक है, इकहत्तर प्रतिशत। और 19 नंबर का जो प्रश्न है कि बहुउद्देशीय परियोजना कौन सा लाभ है, ठीक है, बहुउद्देशीय परियोजना का कौन सा लाभ है? तो यहाँ पर बाढ़ पर नियंत्रण भी है, सिंचाई की सुविधा है, जल विद्युत उत्पादन है, ठीक है, यहाँ पर उपयुक्त सभी हो जाएगा, ठीक है, ऑप्शन आपका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। हर एक प्रश्न को अच्छी तरह से देखिएगा, जहां दिक्कत होता है कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा, ठीक है। बीस नंबर का जो प्रश्न है कि पश्चिमी राजस्थान में वर्षा जल संग्रहण की रीति किस कारण से कम हो रही है? तो ये दोस्तों इंदिरा गांधी नहर से बारह मासी जल सुविधा से कम हो रही है, ठीक है। आगे बढ़े यहाँ पर इक्कीस नंबर का जो प्रश्न है कि किसी देश के राष्ट्रीय आय को उसकी कुल जनसंख्या से भाग देने पर निम्नलिखित में क्या प्राप्त होता है? तो यहाँ प्रति व्यक्ति आय प्राप्त होता है, का ऑप्शन आपका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। बाईस नंबर का प्रश्न है कि एक अमीर परिवार की लड़की के लिए विकासात्मक लक्ष्य क्या हो सकता है, ठीक है, अधिक दिनों तक काम मिलना और वो जो है अमीर परिवार की लड़की है तो वो काम नहीं करेगी, ठीक है, इस प्रकार से का ऑप्शन आपका गलत हो जाए, ठीक है। गाय की बेहतर मजदूरी मिले वो भी नहीं है, अधिक बिजली प्राप्त हो ये भी नहीं है, लेकिन खा ऑप्शन यहाँ पर देख लीजिए कि उसके भाई को जितनी स्वतंत्रता मिलती है उतनी स्वतंत्रता उसे भी मिले, यानी कि खा ऑप्शन आपका राइट आंसर हो जाए, ठीक है दोस्तों। आगे बढ़िए तेईस नंबर का जो प्रश्न बहुत इंपॉर्टेंट है कि शिशु मृत्यु दर क्या जो सूचित करता है, तो ये जो करता है कि किसी वर्ष में, ठीक है, किसी वर्ष में पैदा हुए हजार जीवित बच्चों में से एक वर्ष की आयु से पहले मर जाने वाले बच्चों का अनुपात, यानी कि खा ऑप्शन दोस्तों आप सभी का राइट आंसर हो जाए, ठीक है। जहां दिक्कत होता है कमेंट सेक्शन में बताइएगा, और सब्जेक्टिव टाइप का वीडियो किसको किसको चाहिए अभी बताइए, ठीक है। चौबीस नंबर का प्रश्न है कि निम्नलिखित में से ऊर्जा के मुख्य स्रोत कौन कौन से है, ठीक है। निम्नलिखित में से ऊर्जा का मुख्य स्रोत यहाँ पर कोयला भी है, पेट्रोलियम भी है और विद्युत भी है, यानी कि घा ऑप्शन आपका राइट आंसर हो जाएगा। पच्चीस नंबर का जो प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सी आर्थिक गतिविधियां तृतीयक क्षेत्र में नहीं आती। तृतीयक क्षेत्र में तृतीयक क्षेत्र को कहने का मतलब है जो सेवा प्रदान करता है, ठीक है। यहाँ पर सेवा प्रदान कौन नहीं कर पाएगा, कौन तृतीयक क्षेत्र में नहीं आएगा। तो यहाँ पर देख लीजिए दोस्तों, बैंकिंग जो है ये तृतीयक क्षेत्र में आएगा, अध्यापन में तृतीयक क्षेत्र में आएगा, किसी कॉल सेंटर में काम करना भी तृतीयक क्षेत्र में आएगा, यानी कि ये तीनों का तीनों सेवा प्रदान करता है, लेकिन मधुमक्खी पालन ये कोई भी ये तृतीयक क्षेत्र में नहीं आएगा, ठीक है, यानी कि ये प्राथमिक क्षेत्र में आता है। छब्बीस नंबर का प्रश्न है कि मनरेगा का विस्तारित रूप चुने। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, I hope कि आपको इसका आंसर पता होगा, ठीक है। नहीं पता कोई दिक्कत नहीं है, मैं बताऊंगा। मनरेगा जो है महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार अधिनियम, ठीक है, ये आपका विस्तृत इसका रूप हो जाए, ठीक है। आगे बढ़े सत्ताईस नंबर का जो प्रश्न है कि किसी वर्ष में उत्पाद उत्पादित डैश के कुल मूल्य को सकल घरेलू उत्पाद कहा जाता है, यानी कि सभी अंतिम वस्तुओं और सेवाएं को, ठीक है दोस्तों, ऑप्शन आपका राइट आंसर हो जाएगा।
किसी वर्ष में उत्पादित सभी अंतिम वस्तुओं और सेवाएं के कुल मूल्य को सकल घरेलू उत्पाद कहते हैं, यानी कि उसका जहां पर अंतिम यूज हो रहा है, ठीक है। 28 नंबर का जो प्रश्न है कि सलमा, ठीक है, स-, सलमा जो है यहाँ पर एक सरकारी अस्पताल में नर्स का कार्य करती है। सलमा किस क्षेत्र की गतिविधियों में संलग्न है? सरकारी कहने का मतलब है वो अगर छुट्टी भी मारती है तो उनको पैसा मिलेगा, तो ये संगठित क्षेत्र में आ जाएगा, ठीक है दोस्तों। घा ऑप्शन आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगर यहीं पर प्राइवेट की बात आती है तो ये कौन क्षेत्र में आता है, इसको आपको कमेंट सेक्शन में जरूर बताना है, ठीक है। उनतीस नंबर का प्रश्न है कि भारत के किस क्षेत्र में छुपी हुई बेरोजगारी पाई जाती है? तो भारत में छुपी हुई बेरोजगारी ये जो है कृषि क्षेत्र में पाई जाती है, यानी कि कृषि क्षेत्र में पता ही नहीं चलता कि यहाँ पर जो है काम हो रहा है या नहीं, ठीक है। तीस नंबर का प्रश्न है कि इस क्षेत्र के श्रमिक माल का उत्पादन नहीं करते, ठीक है, किस क्षेत्र में श्रमिक माल का उत्पादन नहीं करते हैं? तो यहाँ पर देख लीजिए दोस्तों, यहाँ पर क्या हो जाएगा, प्राथमिक है, द्वितीय है और चतुर्थक है और तृतीय, ठीक है। तो तृतीय क्षेत्र जो है किसी प्रकार का माल का उत्पादन नहीं करता, बल्कि ये सेवा प्रदान करता है, यानी कि ऑप्शन आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है दोस्तों इकतीस नंबर की बेल्जियम में सत्ता की साझेदारी के संबंध में कौन सा कथन असत्य है, यानी कि कौन सा कथन जो यहाँ पर गलत है। तो यहाँ पर गा ऑप्शन देख लीजिए कि बेल्जियम में अलग सरकार है और इसमें डच एवं फ्रेंच भाषी समुदाय का असमान प्रतिनिधित्व है। ये कथन दोस्तों आपका असत्य है, यानी कि यहाँ पर इसको हम लोग सत्य मानते हैं, ठीक है। बत्तीस नंबर का जो प्रश्न है कि संघात्मक शासन प्रणाली वाला देश इनमें से कौन नहीं है? संघात्मक शासन प्रणाली वाला देश इनमें से श्रीलंका नहीं है, बल्कि ये एक एकात्मक शासन व्यवस्था है, ठीक है। यानी कि तैंतीस नंबर में पूछता है कि निम्न में से किस देश में एकात्मक शासन व्यवस्था है, तो श्रीलंका में है, ठीक है दोस्तों। नेक्स्ट प्रश्न दोस्तों यहाँ पर चौंतीस नंबर, शिक्षा किस सूची में शामिल है, ठीक है। तो शिक्षा जो ये समवर्ती सूची में शामिल है, यानी कि ऑप्शन आपका राइट आंसर हो जाएगा। पैंतीस नंबर का प्रश्न है कि भारत में स्थानीय शासन प्रणाली कितने स्तर की है? तो भारत में स्थानीय शासन प्रणाली है टोटल जो आपका त्रिस्तरीय में, ठीक है, ऑप्शन आपका राइट आंसर हो जाएगा। छत्तीस नंबर का प्रश्न है कि संघीय सरकार की एक विशेषता नहीं है, ठीक है, संघीय सरकार की एक विशेषता नहीं है। तो छत्तीस नंबर का दोस्तों आप सभी का जो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा वो है गा, निर्वाचित पदाधिकारी ही सरकार में सर्वोच्च ताकत का उपयोग कर सकते हैं, ठीक है, करते हैं। और यहाँ पर सैंतीस नंबर का जो प्रश्न है कि निम्न में कौन सुमेलित है, और ये सब प्रश्न आपका एग्जाम में भी पूछा जाए, ठीक है दोस्तों, क्योंकि इस प्र-, इस टाइप का जो प्रश्न है हमेशा एग्जाम में पूछा जाता है। तो निम्न में कौन सुमेलित नहीं है, तो यहाँ पर अवशिष्ट शक्ति और केंद्र सरकार जो है सुमेलित नहीं है, ठीक है। अड़तीस नंबर का जो प्रश्न है कि इनमें से कौन सा एकहित समूह का उदाहरण है, ठीक है, तो यहाँ पर बामसेफ जो है एकहित समूह का उदाहरण हो जाए, ठीक है दोस्तों। उनचालीस नंबर का प्रश्न है कि नेपाल में हुए जनसंघर्ष को निम्न में से क्या कहा जाता है? नेपाल में हुए जनसंघर्ष को यहाँ पर लोकतंत्र के लिए दूसरा आंदोलन के रूप में कहा जाता है, ठीक है।
आपका नेक्स्ट प्रश्न है 40 नंबर की लोकतंत्र और जनसंघर्ष के संबंध में क्या असत्य है? क्या असत्य है का ऑप्शन देखिए कि लोकतंत्र का जनसंघर्ष के माध्यम से किसी विकास माध्यम से विकास अवरुद्ध होता है, यही आपका जो यहाँ पर असत्य हो जाएगा। तो इस प्रकार से दोस्तों हम लोग सामाजिक विज्ञान का 40 Mcq question देखें, ठीक है, जो आपके 2023 में होने वाले बोर्ड परीक्षा को सबसे ज्यादा बेहतर और आसान बनाएगा। इसके बाद सब्जेक्टिव प्रश्न भी लाएंगे। अगर वीडियो अच्छा लगता है वीडियो को लाइक करिए, ठीक है, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। चैनल पर पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन को प्रेस जरूर कर लीजिए। चलिए हम लोग मिलेंगे अगले नेक्स्ट वीडियो में।